अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to the MERN Stack Bootcamp and this is the module one. अच्छा जी, सबसे पहले मैं आपको इस मॉड्यूल का और अपना थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दूं कि ये कोर्स जो है ये डिजाइन किया है मैंने, यानी कि मोहसिन मुस्तफ़ा ने। इस कोर्स का इंस्ट्रक्टर जो है वो भी मैं हूँ, मोहसिन मुस्तफ़ा। और इस कोर्स में इंशाल्लाह खुज़ैमा यासीन जो कि खुद एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर हैं और एक सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री के अंदर जॉब कर रहे हैं, वो भी हमारे साथ टच में रहेंगे। क्वालिफिकेशन अगर मैं आपको बताऊं तो मैंने बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग कंप्लीट किया है in petroleum from NED University in the year 2020। और आइए इस मॉड्यूल को स्टार्ट करते हैं विदाउट एनी डिले। सबसे पहले मैं आपको इस मॉड्यूल का एजेंडा बता दूं और इस मॉड्यूल की कुछ खास खास प्रॉपर्टीज बता दूं। एक बात देखिएगा कि ये जो हमारा कोर्स है ये 25 घंटे का कोर्स है, 25 आवर्स इसकी ड्यूरेशन है, इसकी लेंथ है, और तकरीबन हमारा टारगेट ये होगा कि हम इसको एक से डेढ़ महीने के अंदर कंप्लीट करेंगे। ये तकरीब ये हमारा अगर इसको एक्सटेंड किया जाए तो, तो ये दो महीने तक भी जा सकता है, डिपेंडिंग अपॉन कि हम कितना कंटेंट कवर करते हैं पर वीक। कोशिश हमारी ये होगी कि हम अपनी स्पीड फास्ट रखें, लेकिन चूंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स के पेपर्स भी हो रहे हैं अभी यूनिवर्सिटीज के अंदर, तो कॉपरेट करते करते हम इंशाल्लाह आगे बढ़ेंगे और देखेंगे कि मैक्सिमम कितना हम पर वीक कवर कर सकते हैं। जितनी तेजी से जाहिर सी बात है वीकली बेसिस पे हम कवर करेंगे, उतनी तेजी से हमारा मॉड्यूल कंप्लीट होगा। तो इस कोर्स की लेंथ एक्सीड भी हो सकती है वन मंथ से ज्यादा, लेकिन अगर हम जान लगाएं तो ये मॉड्यूल वन वन मंथ के अंदर कंप्लीट बआसानी हो सकता है। लेकिन जाहिर सी बात है इसके अंदर आपको भी एफर्ट करनी पड़ेगी, आपको भी रीडिंग करनी पड़ेगी। जो मैं आपको बुक्स दूंगा, जो मैं आपको आर्टिकल्स प्रोवाइड करूंगा, जो मैं आपको प्रैक्टिस एक्सरसाइजेस दूंगा, वो आपको साथ साथ कवर करनी है। अच्छा, इस कोर्स, इस मॉड्यूल के अगर मैं कोर्स कंटेंट की बात करूं तो ये कोर्स कंटेंट जो है ये दो लैंग्वेजेस पे बेस करता है। पहली लैंग्वेज जो है वो एचटीएमएल इसके अंदर हम देखेंगे और दूसरी लैंग्वेज जो है वो सीएसएस हम इसके अंदर देखेंगे। एचटीएमएल क्या होती है, सीएसएस क्या होती है, इसको हम आगे देखेंगे, लेकिन सिर्फ अभी ये समझ लेते हैं कि ये वेब यूजर इंटरफेस डिजाइनिंग का कोर्स है, यानी कि इसके अंदर हम यूआई डिजाइनिंग सीखेंगे और यूआई डिजाइनिंग को हम फर्दर अपनी इस स्किल को पॉलिश करेंगे, इसको एडवांस लेवल पे जाएंगे, इन लेकर जाएंगे in module two and in module three, उसको हम आगे डिस्कस करते हैं। अच्छा जी, इसके अलावा ये कि मैंने इधर आप जैसे देख सकते हैं कि एचटीएमएल जो है इस कोर्स के अंदर कंट्रीब्यूट करेगा तकरीबन टेन आवर्स। टेन आवर्स का जो कंटेंट होगा वो हमारा एचटीएमएल का होगा और फिफ्टीन आवर्स का जो कंटेंट होगा वो हमारा सीएसएस का होगा। एचटीएमएल क्या है, क्यों है, सीएसएस क्या है, क्यों है, कैसे है, क्यों जरूरी है, ये सारी चीजें हम आहिस्ता आहिस्ता देखेंगे, लेकिन लेक्चर नंबर वन के अंदर ये अभी हमारा टारगेट नहीं है। इस कोर्स के अगर मैं नेचर की आपको बताऊं, नेचर की बात बताऊं तो ये कोर्स जो है डिजाइन किया गया है फॉर एब्सोल्यूट बिगनर्स।
and will completely be a practical and practice based course इंशाल्लाह। ये कंप्लीटली आपका प्रैक्टिस बेस्ड कोर्स होगा। शुरू में कुछ लेक्चर्स ऐसे होंगे कि जिसके अंदर मैं आपको पावर पॉइंट प्रेजेंटेशंस और कुछ नोट्स और कुछ आर्टिकल रेफर रेफर करूँगा ताकि हम terms and terms and terminology समझ सकें वेब डेवलपमेंट की कंप्यूटर साइंसेस की सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की, कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजी समझ सकें। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता जैसे हम आगे बढ़ेंगे, आप देखेंगे कि प्योरली प्रैक्टिकल बेस्ड कोर्स होगा, ये सिर्फ़ और सिर्फ़ आपकी प्रैक्टिस से होने वाला है। तो प्रैक्टिस जितना ज़्यादा करेंगे, उतना ज़्यादा आप स्ट्रांग होते जाएँगे इस फ़ील्ड के अंदर। अच्छा जी। अब मैं आपको बता देता हूँ, ये जो MERN Stack Bootcamp है, इसके अंदर हमारे कितने मॉड्यूल्स होने वाले हैं। पहले मॉड्यूल के अंदर जो है, जो कि हम अभी जिस फ़ेज़ के अंदर हैं, जो हम अभी पढ़ रहे हैं, उसके अंदर हम वेब यूज़र इंटरफेस डिज़ाइनिंग देखेंगे through HTML and CSS यानी कि इस कोर्स के अंदर हम दो लैंग्वेजेस पढ़ेंगे एचटीएमएल और सीएसएस बस। और यूआई डिज़ाइनिंग करेंगे through HTML and CSS इसके अलावा Module-02 के अंदर अगर मैं आपसे बात करूँ तो Module-02 है हमारा जावास्क्रिप्ट। जावास्क्रिप्ट को एवरग्रीन लैंग्वेज कहा जाता है और इस वक्त ये दुनिया में रैंक कर रही है। इस वक्त दुनिया में सबसे ज़्यादा डिमांडिंग लैंग्वेज जो है वो जावास्क्रिप्ट है। तो Module-02 के अंदर हम जावास्क्रिप्ट को देखेंगे, कोर जावास्क्रिप्ट तक हम जाएँगे, डिटेल में जावास्क्रिप्ट को पढ़ेंगे और वेब डेवलपर के लिए बहुत ज़रूरी है कि उसकी जावास्क्रिप्ट यानी कि कोर जावास्क्रिप्ट पे कमांड हासिल हो उसको। तो Module-02 के अंदर हम जावास्क्रिप्ट देखेंगे और जावास्क्रिप्ट के इसके अंदर भी दो पार्ट्स हैं। Module-02 का जो पार्ट ये होगा उसके अंदर हम जावास्क्रिप्ट फंडामेंटल्स क्लियर करेंगे। जावास्क्रिप्ट एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, इसके फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स जो हैं, ये फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स आपको हर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के अंदर काम आएँगे। यानी कि अगर आपने जावास्क्रिप्ट के फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स पढ़ लिए तो आप किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के फंडामेंटल्स यानी कि उसकी उसकी बेसिक कॉन्सेप्ट्स को आप पढ़ सकते हैं। आप चाहे पाइथन की बात करें, आप चाहे C plus plus, C sharp, C language की बात करें, किसी भी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की अगर आपने बेसिक सीख ली, कोई भी एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज अगर आपने सीख ली, तो आप कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज बेसिक से लेके कोड तक सीख सकते हैं। तो जावास्क्रिप्ट के फंडामेंटल हम सीखेंगे Module-02 के पार्ट ए में, और पार्ट बी के अंदर हम डाइव करेंगे इनटू the core JavaScript इंशाल्लाह। अच्छा जी, Module-03 जो है हमारा, उसके अंदर हम जावास्क्रिप्ट के दो फ्रेमवर्क्स की बात करेंगे, यानी कि हम रिएक्ट और रिएक्ट रिएक्ट और नेक्स्ट फ्रेमवर्क देखेंगे हम। ये रिएक्ट क्या है, नेक्स्ट क्या है, ये सारी चीजें इंशाल्लाह आहिस्ता आहिस्ता आपको क्लियर होती जाएँगी। लेकिन ये सारी लैंग्वेजेस जो हैं ये आपको वेब का फ्रंट एंड बनाने में मदद करेंगी। वेब का फ्रंट एंड क्या होता है, वेब का बैक एंड क्या होता है, यही सारी टर्मिनोलॉजीज हमने आगे आने वाले कुछ लेक्चर्स में कवर करनी है। तो अगर आपको कोई बात समझ नहीं आती तो कोई मसले वाली बात नहीं है, आप रिलैक्स रहें, आहिस्ता आहिस्ता आपको सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होना शुरू हो जाएँगे। तो Module-03 के अंदर आप रिएक्ट देखेंगे, रिएक्ट हम सीखेंगे जो कि जावास्क्रिप्ट की एक लाइब्रेरी है फॉर फ्रंट एंड डिजाइनिंग, और उसके बाद नेक्स्ट जो कि रिएक्ट का एक फ्रेमवर्क है उसको भी हम सीखेंगे।
अच्छा, यहाँ पे एक बात मैं आपको क्लियर करता जाऊँ कि मॉड्यूल नंबर थ्री तक पहुँचते पहुँचते हमें चार से पाँच से छह महीने लगेंगे, लेकिन मॉड्यूल थ्री पे कमांड हासिल करने के बाद, मॉड्यूल थ्री को हंड्रेड परसेंट कंप्लीट करने के बाद आप किसी भी सॉफ्टवेयर हाउस में एक अच्छी जॉब कर सकते हैं। आप यहाँ पे जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ये बात मैं आपको बता दूँ कि मॉड्यूल टू के बाद ही आप अपनी फ्रीलांसिंग जर्नी शुरू कर सकते हैं। कोर जावास्क्रिप्ट के बाद आप अपनी फ्रीलांसिंग जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं। आप छोटी मोटी सर्विसेज देना शुरू कर सकते हैं, पचास डॉलर सौ डॉलर की सर्विसेज आप यहाँ से देना शुरू कर सकते हैं। लेकिन मॉड्यूल थ्री के बाद आप प्रोफेशनली यानी कि किसी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, सॉफ्टवेयर हाउसेस के अंदर आप जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मेरे बहुत सारे दोस्त हैं, बहुत सारे इंजीनियर्स हैं जो रिएक्ट इंजीनियर के तौर पे जॉब कर रहे हैं। रिएक्ट इस वक्त ट्रेंडिंग के अंदर है और जावास्क्रिप्ट की लाइब्रेरी है, जैसा मैंने आपको बताया, ट्रेंडिंग के अंदर है और इसकी बहुत डिमांड है मार्केट में। और इस मॉड्यूल के बाद यानी मॉड्यूल थ्री के बाद आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं और इंशाल्लाह आप हायर भी होंगे। इसके बाद मैं अगर बात करूँ मॉड्यूल फोर की, तो मॉड्यूल फोर होगा हमारा रिएक्ट नेटिव। रिएक्ट नेटिव जो है वो मोबाइल एप्लीकेशन का यूआई डेवलपमेंट के लिए लैंग्वेज है, इसको हम फर्दर देखेंगे जब इस मॉड्यूल पे आएँगे। मॉड्यूल फाइव जो है वो कंप्लीटली बैकएंड से रिलेटेड है। इसके अंदर हम मोंगोडीबी यानी कि ये डेटाबेस सीखेंगे, नोड जेएस जो कि जावास्क्रिप्ट का फ्रेमवर्क है अगेन फॉर बैकएंड, और एक्सप्रेस जो कि नोड जेएस का एक फ्रेमवर्क है वो सीखेंगे। अच्छा, ये फ्रेमवर्क क्या होते हैं, लाइब्रेरीज क्या होती हैं, front end of web, web front end क्या है, बैक एंड क्या है, डेटाबेस क्या है, ये सारी चीजें वक्त के साथ साथ आपको क्लियर होती जाएँगी। अभी जितनी बात बताता जाऊँ उसको आप पकड़ते जाएँ, और आप अगर चाहें तो इंटरनेट पे सब चीजें मौजूद हैं, इन टर्मिनोलॉजीज को सर्च भी कर सकते हैं, लेकिन वक्त के साथ साथ ये सारी टर्मिनोलॉजीज क्लियर होती जाएँगी। अभी सिर्फ मैं आपको मॉड्यूल और इस बूट कैंप का इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं। एक्सपेक्टेड ड्यूरेशन क्या होगा हमारा इन मॉड्यूल्स का? Module-1 जो है हमारा, जैसे कि हमने देखा यूआई डिजाइनिंग का जो हमारा है through HTML and CSS, वो तकरीबन एक से डेढ़ महीने के अंदर हमारा कंप्लीट हो जाएगा। कोशिश करेंगे कि इसको एक महीने में कंप्लीट कर सके, नहीं तो डेढ़ से दो महीने में ही हमारा कंप्लीट हो जाएगा। Module-2 जो कि हमारा जावास्क्रिप्ट का है, ये थोड़ा सा हमारा टाइम लेगा। और मैंने आपको बताया आप जावास्क्रिप्ट अगर पढ़ लें तो आप कोई भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पढ़ सकते हैं, और जावास्क्रिप्ट स्ट्रांग होना बहुत जरूरी है किसी भी वेब डेवलपर के लिए, क्योंकि आगे जितना काम करने वाले हैं हम सबका सब जावास्क्रिप्ट पे बेस करेगा। Module 3, module 4, module 5 totally JavaScript पे बेस करने वाला है हमारा। तो जावास्क्रिप्ट को हम अच्छा टाइम देंगे, तकरीबन दो महीने के अंदर हम जावास्क्रिप्ट को कवर करेंगे। इसके बाद मॉड्यूल 3 जो कि हमारा रिएक्ट का मॉड्यूल है, वो भी तकरीबन दो मंथ्स के लिए, दो मंथ्स में हम कवर कर सकते हैं। और मैंने आपको बताया कि मॉड्यूल 3 के बाद आप सॉफ्टवेयर हाउसेज में जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं, और रिएक्ट इंजीनियर की इस वक्त मार्केट में बहुत जॉब्स अवेलेबल है। तो मॉड्यूल 2 के बाद you can, you guys can start your freelancing journey, and after module 3 you can, uh, start applying in, uh, national और मल्टीनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस। सो अच्छा, मॉड्यूल 4 जो है हमारा जो कि रिएक्ट नेटिव है, वो भी हम तकरीबन एक महीने के अंदर कवर करेंगे। रिएक्ट नेटिव की भी बहुत जॉब्स अवेलेबल है इस वक्त मार्केट के अंदर। अच्छा इसके अलावा अगर आप अपवर्क पे जाके देखें, आप फाइवर पे जाके देखें तो रिएक्ट नेटिव के प्रोजेक्ट्स आपको भरमार मिलेगी रिएक्ट नेटिव रिएक्ट नेटिव और इस वक्त रिएक्ट नेटिव को एक लैंग्वेज क्रॉस करते हुए आगे बढ़ रही है बीट करते हुए आगे बढ़ रही है, जो कि है फ्लटर रिएक्ट नेटिव और फ्लटर इतना ट्रेंडिंग में क्यों है? इनकी क्या वजूहत है? ये हम इस मॉड्यूल में आते हुए या वक्त के साथ साथ जब मॉड्यूल में हम आगे बढ़ेंगे तो हम डिस्कस करेंगे। अच्छा जी मॉड्यूल फाइव जो है वो हमारा तीन मंथ का होगा क्योंकि इसके अंदर हम कंप्लीट वेब का बैकएंड सीखेंगे। तो वेब का बैकएंड क्या होता है, क्यों होता है, ये सारी चीज़ें आगे हम जाके डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन अभी हम ये देख लेते हैं कि वेब डेवलपमेंट में हम बैकएंड पे आएँगे। वेब डेवलपमेंट के इस मॉड्यूल में हम बैकएंड को डिस्कस करेंगे इन मॉड्यूल नंबर फाइव इंशाल्लाह। तो ये हमारा तकरीबन तकरीबन आठ से नौ महीने का कोर्स है। इंशाल्लाह आठ से नौ महीने के अंदर, और अगर हम अपनी स्पीड फास्ट रखें तो ये छह महीने में भी हो सकता है। लेकिन आठ से नौ महीने के अंदर इंशाल्लाह हम एज अ वेब डेवलपर तैयार होंगे और मार्केट में कदम रखने के लिए इंशाल्लाह ट्रेन होंगे। अच्छा ये है हमारा लेक्चर नंबर वन का पार्ट वन। इंशाल्लाह इस लेक्चर नंबर वन के पार्ट बी में आगे बात कंटिन्यू करते हैं।